डव्लू एचो ने एक्वेटोरियल गिनी में मालबग बिमारी के पहले प्रकोप की पुष्टी की है। जल्दी पहचान होने के चलते आपातकालीन प्रतिक्रिया जल्दी से पूरी हो सकती है। मालबग संक्रमन के इलाज के लिए कोई अधिकरटी का या दवाय उप्लब नहीं है लेकिन लक्षनों को कम करने के लिए रिहाइडरेशन ट्रीट्मेंट जीवित रहने के लिए संभावना में सुधार हो सकता है। इस दुलब वायरस की पहचान पहली बार 1967 में हुई थी। जब इसने मालबग जर्मनी और ब्रेल ग्रेंट सर्बिया में एक साथ प्रयोक शालाओं में बिमारी का प्रकोब पैदा किया था। अंगोला में 2004 के मालबग का प्रकोब देखने को मिला था। जब इस वायरस से संक्रमित 252 लोगों में से 90% लोगों की मौत हो गई थी। पिछले साल गहाना में मालबग वायरस से दो लोगों की मौत हो चुकी है। वेरहाल आपको हमारी खबर कैसी लगी कॉमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताए। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहे हैं टीविनान डिजिटल।